नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Target Biology Topper में। दोस्तों आज की इस video में हम आपको बताएंगे jivo me janan, जो कि अध्याय एक कक्षा 12 का है। ठीक है दोस्तों, इसकी पहली वाली video में हमने बताया था कि biology क्या है, यानी कि जीव विज्ञान क्या है, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप वहां से जाकर के इसके पहली वाली video को देख सकते हैं, बल्कि आप ज़रूर देखें उस video को, ताकि वहां से आपको बहुत सारा नॉलेज मिल सके। तो चलिए दोस्तों आज की इस video को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले जनन क्या होता है, रिप्रोडक्शन क्या होता है, इसको हम आपको बता देते हैं। तो प्रत्येक जीव अपने समान ही नया जीव यानी कि संतति उत्पन्न करता है। प्रत्येक जीव, चाहे वो पौधा हो या फिर बंदर हो, मनुष्य हो, इंसान हो, कोई भी जीव हो, वो अपने जैसे ही संतान को उत्पन्न करने की क्षमता रखता है। इस क्रिया को जनन कहते हैं। ठीक है, जनन के द्वारा पीढ़ियों की निरंतरता बनी रहती है, यानी कि आने वाली पीढ़ी में निरंतरता बनी रहती है, यानी कि आने वाली जो पीढ़ी है वो मेंटेन रहती है, तथा किसी जीव के मृत्यु होने पर भी उस जीव का अस्तित्व बना रहता है। ठीक है, यदि जैसे कि मनुष्य की, किसी मनुष्य की मृत्यु हो जाए तो उसकी जो पीढ़ी है, संतति यानी कि संतान है, उसकी जाति की अस्तित्व बनाए रहता है। ठीक है, अब जनन जो होते हैं वो तीन प्रकार से होते हैं, कायिक जनन, लैंगिक जनन और अलैंगिक जनन। तो दोस्तों आज की इस video में हम आपको बताएंगे कायिक जनन। तो चलिए दोस्तों आज की Topic कायिक जनन को हम आपको समझा देते हैं। कायिक जनन, पौधों के कायिक भाग जैसे कि जड़, पत्ती, शाखा, ठीक है, ये आपके कायिक भाग हुए। ठीक है, इनसे नए पौधे बनने की क्रिया को कायिक जनन कहते हैं, यानी कि जड़ से, पत्ती से और शाखा से जो नए पौधे बनते हैं उसे कायिक जनन कहते हैं। और कायिक जनन जो होता है वो मुख्य रूप से दो प्रकार से होता है, प्राकृतिक कायिक जनन और कृत्रिम कायिक जनन। तो चलिए सबसे पहले हम आपको बताते हैं प्राकृतिक कायिक जनन के बारे में। पौधे में स्वयं से होने वाली कायिक जनन, यानी कि इसका मतलब है पौधे के किसी भाग से पेड़ का बनना या उत्पन्न होना प्राकृतिक कायिक जनन कहलाता है। प्राकृतिक कायिक जनन को प्राकृतिक प्रवर्धन के नाम से भी जानते हैं। ठीक है, तो चलिए आपको बता देते हैं कि प्राकृतिक कायिक जनन जो होता है वो मुख्य रूप से तीन प्रकार से होता है, जड़ों द्वारा, पत्तियों द्वारा और भूमिगत तनों द्वारा। तो चलिए बारी बारी से इन तीनों को हम आपको समझा देते हैं। तो प्राकृतिक कायिक जनन जो होता है सबसे पहले आपको जड़ों द्वारा समझा देते हैं। सतवार, डहेलिया, शकरकंद और परवल आदि पौधों में प्राकृतिक कायिक जनन जो होता है वो अपस्थानिक कलिका पाई जाती है। यह अनुकूल वातावरण में विकसित होकर नया पौधा बना लेती है। ठीक है, जैसे कि चलिए हम आपको चित्र के माध्यम से दिखा देते हैं।
मान लीजिए आपका ये कोई पौधा है और इसमें ये छोटे छोटे जड़ निकले जड़ निकले हुए हैं, तो यही जड़ यहाँ से जैसे कि मिट्टी के अंदर से जाएगा और कुछ देर आगे चल करके वो एक पौधे का निर्माण कर लेगा, ठीक है। इस प्रकार से आपका पौधे का निर्माण कर लेगा। तो ये आपका कायिक प्रवर्धन हुआ जड़ों द्वारा, ठीक है, प्राकृतिक कायिक प्रवर्धन हुआ जड़ों द्वारा, ठीक है। अब दूसरी पॉइंट को देखते हैं, पत्तियों द्वारा कायिक प्रवर्धन या कायिक जनन। अबूजा, बिगोनिया आदि के पत्तियों को अस, पत्तियों पर अपस्थानिक कलिकाएं पाई जाती हैं, इनको पूर्ण कलिकाएं कहते हैं। अनुकूल परिस्थितियां में यह विकसित होकर नया पौधा बना लेती है, ठीक है। मुझे मान लीजिए कोई आपका पत्ती है, किसी पौधे का पत्ती है, तो यहाँ पर अपस्थानिक जड़ें निकल आती हैं, ये आपकी अपस्थानिक जड़ें निकल आती हैं और यही जड़ें आगे चल करके बड़ा होकर के अनुकूल परिस्थिति में एक नए पौधे का निर्माण कर लेती हैं, ठीक है। इस प्रकार से एक नए पौधे का निर्माण कर लेती हैं। तो ये आपका हुआ पत्तियों द्वारा कायिक जनन, ठीक है। तो चलिए आपको आगे दिखाते हैं भूमिगत तनों द्वारा कायिक जनन या कायिक प्रवर्धन। तो अग अदरक का प्रकंद, आलू को कंद, ठीक है, सॉरी आलू का कंद, अरवी का घन कंद, फर्न का प्रकंद, प्याज व लहसुन के शकलकंद से अनुकूल वातावरण में अपस्थानिक कलिकाएं विकसित होकर नया पौधा बना लेती हैं। चलिए इन सभी को हम आपको चित्र में दिखा देते हैं। तो आपने आलू की बुआई की होगी, जिस तरफ आँखा रहता है वाइट कलर का, उसको आप काट करके मिट्टी के ऊपर साइड रखते हैं और जो भाग आप काटे रहते हैं उसको आप मिट्टी पर दबा देते हैं और कुछ देर बाद देखते हैं, कुछ दिनों बाद देखते हैं तो उसमें से आपका जड़ निकल आता है। ये देखिए जो आपका कंद है यानी कि आँखा है, ये आपका ये है, यहाँ से कुछ देर बाद, कुछ दिनों बाद यहाँ से पत्ती निकलती है और अलग होकर के एक आलू का टुकड़ा बन जाता है। उसी प्रकार यहाँ पर अदरक में देखिए, यहाँ पर भी आँखा निकली होती है और इसी आँखा से एक नए पौधे का निर्माण होता है, ठीक है। यहाँ पर अरवी में भी देख लीजिए, यहाँ पर आँखा निकली हुई है और इस आँखे से ही नए पौधे का निर्माण होता है। प्याज में भी छोटे छोटे आप पहले प्याज की बीज को बाजार से लेकर के आते हैं और उसे खेत में डालते हैं, जिसे बेहन कहते हैं। उस बेहन को निकाल करके आप खेत में रुपाई करते हैं और कुछ दिनों बाद देखते हैं वो बड़ा प्याज बन जाता है, ठीक है। यही आपके भूमिगत तने हैं, ठीक है। अगर आपसे कोई पूछता है कि दो भूमिगत तनों के नाम बताओ, तो आप बताओगे आलू, प्याज, अदरक, अरवी, ये सब आपके भूमिगत तने हैं। या फिर कोई पूछता है आलू क्या है, तो आप बताओगे भूमिगत तना है, न कि ये फल है, ठीक है। I hope आपको इतना समझ में आ गया होगा। चलिए आगे देखते हैं।
कृत्रिम कायिक जनन दूसरा है कृत्रिम कायिक जनन। तो मनुष्यों के द्वारा अनेक प्रकार से किए जाने वाले कायिक प्रजनन को कृत्रिम कायिक जनन या कायिक प्रवर्धन कहते हैं। मनुष्य अपने लाभ के लिए प्राकृतिक कायिक प्रवर्धनों के आधार पर कृत्रिम कायिक प्रवर्धन को अपनी इच्छा अनुसार पौधों विकसित करने का प्रयास करता है। तो कृत्रिम कायिक जनन जो भी होती है वो भी निम्न प्रकार की होती है। चलिए बता देते हैं आपको। ये कलम द्वारा कलम लगाना, दाब लगाना, गूटी लगाना और कसारोपण, ये चार प्रकार से होती है। ठीक है, चलिए बारी बारी से इनके बारे में हम आपको समझा देते हैं। तो सबसे पहले कलम लगाना, गुलाब, गन्ना, गुड़हल, अंगूर आदि के पौधों को इस विधि के द्वारा उगाया जाता है। पुराने पौधे को सॉरी पुराने पौधे की परिपक्व कोशिकाओं को काट कर भूमि में तिरछा गाड़ दिया जाता है। इन शाखाओं पर कुछ कक्षस्थ कलिकाएं अवश्य होनी चाहिए, जिसे थोड़ा थोड़ा पत्ती निकली रहती है, नई पत्ती कलिका होती है उसे। आपने गुलाब का पौधा लगाया होगा, गन्ने की खेती की होगी, तो ठीक उसी प्रकार जैसे कि आप यहाँ पर चित्र में देख लीजिए एक बार, कोई ये गुलाब का पौधा है, ठीक है, ये मान लीजिए आप ये आपका गुलाब का फूल है और यहाँ से ये आपका पौधा है, ये दूसरी एक डाली निकली हो तो इस डाली को आप यहाँ से काट लेंगे, ठीक है, तिरछा काट करके और इस तरह आप मिट्टी में गाड़ देंगे और कुछ दिनों बाद देखेंगे तो इसमें जड़ें निकल आएंगी। जड़ें निकलने के बाद ये पौधा आपका बड़ा हो जाएगा, तो ये आपका एक अलग पौधा हो जाएगा। उसी प्रकार गन्ने में भी होता है, जैसे कि हमने आपको बताया कि इसमें कुछ कलिकाएं निकली होनी चाहिए, तो इसमें यहाँ पर देखिए आप ये कलिका निकली है, ठीक है, यही कलिका आगे चल करके ग्रोथ करेगी, बड़ा हो जाएगा, तो ये एक अलग पौधे का रूप धारण कर लेगा। अब देखिए दाब लगाना, दूसरा नंबर है दाब लगाना, कृत्रिम कायिक जनन दाब लगाने वाली विधि से। तो सेब, नाशपाती, चमेली, नींबू आदि की शाखाएं कठोर होती है, अतः सरलता से कलम के रूप में प्रवर्धित नहीं हो पाती है, यानी कि ये कलम करके इनके पौधों को नहीं उगाया जा सकता, इतना आसान नहीं होता कि कलम करके इनके पौधों को उगाया जा सके, इसलिए इन पर लगे इन पर लगे ही शाखाओं के कुछ भाग को छीलकर भूमि में दबा देते हैं। बाद में इस भाग से अपस्थानिक जड़ें निकल आती हैं। इसके पश्चात इस भाग को मुख्य पौधे से काट करके अलग कर लेते हैं और अन्य स्थान पर रोप दिया जाता है, जैसा कि आप चित्र में देख सकते हैं। देखिए आपका ये पौधा है और इस यहाँ पर ये आपकी डाली जो है इसको हम गाड़ दिए हैं मिट्टी में और यहाँ पर छील दिए, थोड़ा सा इसका जो छिलका होता है उसको निकाल दिए हैं और यहाँ पर कील के माध्यम से गाड़ दिए हैं, गाड़ करके बांध दिए हैं ताकि वो डाली फिर से ऊपर की तरफ ना जा सके और मिट्टी में ही धंसा है। तो कुछ दिनों बाद यहाँ पर देखेंगे आप एक नए पौधे की तरह जड़ निकल आएगी तो फिर उसके बाद यहाँ से मेन पौधे से आप काट करके अलग कर देंगे। अलग करने के बाद यहाँ से आप मिट्टी सहित निकाल करके कहीं दूसरे स्थान पर मान लीजिए यहाँ पर आप लगा देंगे, ठीक है। ये हुआ आपका दाब लगाना यानी कि लेयरिंग। अब तीसरी विधि है गूटी लगाना या गूटी बांधना। तो यह वायु में दाब लगाने के समान है। किसी शाखा को छीलकर खाद युक्त मिट्टी का लेप कर दिया जाता है, उसके ऊपर टाट इत्यादि लपेट कर सुतली से बांध कर छोड़ दिया जाता है। गूटी को हर समय नम बनाए रखने के लिए एक आवश्यक जो शाखा होती है उस पर जो काट करके चटाई लपेटी जाती है उसको हमेशा नम बनाए रखना पड़ता है ताकि वहाँ पर से कुछ कलिकाएं और जड़ें निकल आएँ, ठीक है। तो इसे मुख्य पौधे से काट करके अलग करके मृदा में रोपण कर दिया जाता है। चलिए हम आपको चित्र के माध्यम से दिखा देते हैं। मान लीजिए आपका कोई पौधा है, ठीक है, और ये आपका डाली है, दो तीन डाली है। तो यहाँ पर जो आपका जो डाली है यहाँ पर एक छील करके टाट बांध देंगे जिसमें खाद युक्त मिट्टी लगा देंगे और इसके ऊपर एक घड़ा टांग देंगे, यहाँ से बूंद बूंद करके पानी गिरता रहेगा और कुछ दिनों बाद यहाँ पर अपस्थानिक जड़ें भी निकल आएंगी। तो ठीक इस जब अपस्थानिक जड़ें निकल आती हैं तो उसमें ऊपर से कुछ पत्तियां समान कलिकाएं भी निकल आती हैं। तो उसके बाद आप यहाँ से जो मेन पौधा है वहाँ से उस डाली को काट करके कहीं दूर मिट्टी में आप लगा देंगे तो वो एक नए पौधे का रूप धारण कर लेगा, ठीक है। चलिए लास्ट विधि है कसारोपण, ठीक है, वेव ग्राफ्टिंग। तो घटिया पौधे को तिरछा कलम की भांति काट लिया जाता है, इसे स्कंद यानी कि स्टॉक कहते हैं। अच्छी जाति के पौधे से एक शाखा या कलम को इस प्रकार तिरछी काटकर मिलान करके उसके साथ जोड़ दिया जाता है तथा डोरी से बांध कर दिया जाता है। मोम पिघलाकर लेप कर दिया जाता है। कुछ दिन बाद स्कंद तथा सियान यानी कि कलम जो है परस्पर जुड़ जाते हैं। जैसा कि आप चित्र में देख रहे हैं कि जिस प्रकार से ये काटा गया ठीक उसी प्रकार से आप काट करके किसी अलग पौधे में लगा देते हैं जो कि अच्छी वैरायटी का हो, ठीक है। इस विधि से आप एक ही पौधे में दो कलर के फूल भी खिला सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए एक लाल गुलाब है और इसमें आपको एक सफ़ेद गुलाब का फूल भी खिलाना है, तो ठीक जिस प्रकार से इसमें बताया गया है कि एक पौधे को तिरछा, पौधे की कलिका को, टहनी को तिरछा काट लिया जाता है और दूसरे पौधे के यानी कि अच्छे किस्म के पौधे, यहाँ पर आप जिस पौधे में उगाना चाहते हैं उस पौधे की टहनी को भी तिरछा उसी के बराबर काट करके और बांध देंगे, उसमें मोम का लेप लगा देंगे। तो कुछ दिनों बाद आप देखेंगे एक ही पौधे में दो तीन प्रकार के पुष्प खिलने लगेंगे, ठीक है।
चलिए आपको कायिक जनन का महत्व बता देते हैं। तो कायिक जनन नए पौधे कम समय में उत्पन्न हो जाते हैं। नए पौधे मातृ पौधे की तरह होते हैं, इसमें कोई भिन्नताएं नहीं आती है। अनेक पौधे में समानता केवल कायिक जनन ही संभव होता है। अनेक जंगली और बेकार पौधों को कृत्रिम कायिक जनन द्वारा उपयोगी पौधे में बदला जा सकता है। अनेक नए वातावरण से कम प्रभावित होते हैं। बीज से उत्पन्न होने वाली नवोद्भिद पर वातावरण का प्रभाव अधिक होता है। अब चलिए आपको कायिक जनन का महत्व यानी बताया आपको, अब उसके बाद हम आपको हानि बता देते हैं, क्या हानि है इससे। तो नए पौधे को मातृ पौधे के आसपास उगने वाली भूमि, जल, खनिज, प्रकाश, वायु आदि के लिए पौधों के संघर्ष अधिक होता है। ठीक है, जो पौधा उगता है नया पौधा, उसमें जो संघर्ष होता है, जैसे कि हम मनुष्य में खाना कपड़ा के लिए संघर्ष होता है, ठीक उसी प्रकार इन पौधों में भी सूर्य के प्रकाश, जल, खनिज, वायु आदि के लिए संघर्ष होता है, कितना हमें मिल जाए। कायिक जनन से पौधे की प्रजनन शक्ति कम हो जाती है। विभिन्नताओं के अभाव में नई जातियां विकसित नहीं होती हैं। आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए, जिससे कि हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास हमेशा पहुंचता रहे। दोस्तों वीडियो पूरा देखने के लिए आपको धन्यवाद।